गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, एफ एस इंटर कॉलेज के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं कक्षा बारह का गणित और गणित विषय में हमारा टॉपिक चल रहा है समाकलन। हमारी प्रश्नावली 7.1 कंप्लीट हो चुकी है और आज हम करेंगे प्रश्नावली 7.2। आइए देखते हैं प्रश्नावली 7.2 का क्वेश्चन नंबर एक। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एक आपका लिखा हुआ है integration two x upon one plus x square d x. इसका हमको क्या करना है, समाकलन करना है। आइए प्यारे बच्चों समझते हैं। ठीक है, लिखा हुआ है two x upon one plus x square. ठीक है, अब ये प्रश्नावली सेवन पॉइंट दो में टू में कुछ जो सवाल आना थोड़े प्रश्नावली सेवन पॉइंट वन की अपेक्षा कुछ चेंजमेंट होगा इनमें। ठीक है, लेकिन ज़्यादा नहीं, देखते हैं। इसमें क्या करेंगे, जो वन प्लस एक्स स्क्वायर है इसके बराबर हमको कुछ मानना पड़ेगा। ठीक है, इधर देखते हैं one plus x square equal to हमने क्या मान लिया, टी मान लिया। ठीक है, इसका करेंगे अवकलन करेंगे तो वन का क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा और एक्स का डी एक्स हो जाएगा और टी का क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, टू एक्स डी एक्स, यहाँ पर भी लिखा हुआ है टू एक्स डी एक्स, इसको ऐसे ही लिखा रहने देंगे। ठीक है, कोई नहीं, integration ये लिखा हुआ है टू एक्स डी एक्स, यहाँ पर भी हमारा two x d x equal to कितना है, डी टी, तो इसकी जगह हम कितना रख देंगे, डी टी रख देंगे। इसकी जगह हमने रख दिया डी टी और one plus x square equal to हमने क्या माना है, टी माना है, तो इसकी जगह हम क्या रख देंगे, टी रख देंगे। ठीक है, अब यह बन गया वन अपॉन एक्स वाला फार्मूला। जो फार्मूला हमने सेवन पॉइंट वन एक्सरसाइज कराने से पहले फार्मूले लिखाए थे, I hope आपने उनको देख लिया होगा, याद कर लिया होगा। ठीक है, तो वन अपॉन एक्स का हमारा integration क्या होता है, लॉग एक्स होता है, लेकिन हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, लॉग टी हो जाएगा और प्लस कांस्टेंट ऑफ सी जोड़ देते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर क्या करेंगे, टी की वैल्यू रख देंगे। टी की वैल्यू कितनी है, वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो कोई नहीं, बस इसकी वैल्यू रख दो, log one plus x square और प्लस कांस्टेंट ऑफ सी, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आइए प्यारे बच्चों, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो हमारा लिखा हुआ है लॉग एक्स का होल स्क्वायर अपॉन एक्स। ठीक है, तो इसमें भी हम मान के करेंगे, इसमें क्या मानेंगे, इसमें हम लॉग एक्स इक्वल टू मानेंगे, लॉग एक्स इक्वल टू क्या मानेंगे, टी मान लो। ठीक है, लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, अवकलन वन अपॉन एक्स और एक्स का d x equal to d t. ठीक है, अगर हम यहाँ पर देखें, यहाँ पर छूट गया, यहाँ पर डी एक्स होगा आपका क्वेश्चन। ठीक है, अगर देखें तो वन अपॉन एक्स और डी एक्स, यहाँ पर भी है one upon x d x, तो इस पूरे के हम क्या रख देंगे, डी टी रख देंगे। ठीक है, आइए देखते हैं integration log x equal to क्या माना है, टी माना है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, टी, और ब्रैकेट के अंदर है तो इसको ब्रैकेट के अंदर ही लिखो, पावर इसके बाहर है तो पावर बाहर लगा दो। ठीक है, यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन मानेंगे, one upon x d x, यानी कि one upon x d x equal to कितना है, डी टी, तो इस पूरे की जगह हम क्या रख देंगे, डी टी रख देंगे। ठीक है, यहाँ हमने क्या रख दिया, डी टी रख दिया। ठीक है, आप क्या करेंगे, इसमें एक्स की पावर एन का फार्मूला लगा देंगे। जब फार्मूला लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टी की पावर टू प्लस वन और ये two plus one plus constant of हमारा सी लग जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टी की पावर तीन अपॉन तीन प्लस कांस्टेंट ऑफ सी, ठीक है। टी की वैल्यू रख दो, टी इक्वल टू कितना है, लॉग एक्स, ठीक है। तो रखो यहाँ पर लॉग एक्स, लेकिन ये ब्रैकेट में रहेगा, पावर बाहर रहेगी और वन बाई थ्री इसको बाहर ले लो, प्लस कांस्टेंट ऑफ सी, हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आइए प्यारे बच्चों अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन लिखा हुआ है integration one upon x plus x log x, ठीक है। थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, एक्स यहाँ पर भी है, एक्स यहाँ पर भी है, यहाँ से हमको क्या होगा, एक्स कॉमन मिल जाएगा, ठीक है। एक्स को बाहर निकाल लेते हैं, वन अपॉन एक्स, तो यहाँ क्या बचेगा, वन बचेगा, वन प्लस लॉग एक्स ऐसा बच जाएगा और डी एक्स हमारा ऐसे ही रहेगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, मान लेते हैं वन प्लस लॉग एक्स को क्या मानेंगे हम, टी मानेंगे। देखो one plus log x equal to क्या मान लिया, टी मान लिया। इसका एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो वन का क्या हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा, और लॉग एक्स का क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स, एक्स का डी एक्स और ये हो जाएगा डी टी। फिर वही कंडीशन आ गई वन अपॉन एक्स और डी एक्स इक्वल टू कितना आ गया, डी टी आ गया, ठीक है। ये one upon x d x, इसकी जगह हम पूरा क्या रख देंगे, डी टी रख देंगे, ठीक है। Integration d t one upon x d x equal to हमने क्या रख दिया, डी टी रख दिया, और वन प्लस लॉग एक्स इसके इक्वल क्या माना है, टी माना है, तो ये हमारा क्या हो गया, टी हो गया। फिर वन अपॉन एक्स वाली कंडीशन आ गई, वन अपॉन एक्स क्या होता है, लॉग एक्स होता है, लेकिन यहाँ पर टी है तो हमारा क्या हो जाएगा, लॉग टी हो जाएगा, प्लस सी लगा दो, टी की वैल्यू रख दो यहाँ पर, कितना है, one plus log x plus constant of c, ये हमारा आंसर। नंबर चार लिखा हुआ है sine x sine cos x, bracket में है डी एक्स, ठीक है। चलिए इसको करते हैं, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, कॉज एक्स इक्वल टू हम मानेंगे, माना यहाँ लिखेंगे हम, माना cos x equal to t, ठीक है। कॉज एक्स का क्या करेंगे, अवकलन करेंगे एक्स के सापेक्ष, माइनस साइन एक्स होगा, साइन एक्स, एक्स का d x equal to d t हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से हम साइन एक्स डी एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस का क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ है साइन एक्स और डी एक्स, ये भी है साइन एक्स डी एक्स, इस, इसकी जगह हम क्या रखेंगे, माइनस का डी टी रख देंगे, ठीक है। आइए देखते हैं integration sine x d x, इसकी जगह क्या आ जाएगा आपका, माइनस का डी टी आ जाएगा, और ये जो साइन है ये साइन हमारा ऐसे ही रहा, और इस कॉज एक्स को हमने क्या माना है, टी माना है, तो इसकी जगह हमने क्या रख देंगे, टी रख देंगे इसकी जगह, ठीक है प्यारे बच्चों। अब क्या है, sine x d x, sine x d x, इसकी जगह क्या आएगा, माइनस का डी टी, तो माइनस चिन्ह हम बाहर ले लेते हैं, डी टी हम यहाँ कर देते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये बन गया integration sine t d t, ठीक है। हम जानते हैं इंटीग्रेशन जो होता है साइन का क्या होता है, माइनस का कॉज एक्स होता है, ठीक है। अब यहाँ पर टी है तो क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा, माइनस चिन्ह हमारा पहले से है, और इसका क्या होगा, माइनस का कॉज टी ये हो जाएगा, और प्लस कांस्टेंट ऑफ सी, ये वाला माइनस ये वाला माइनस, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये हमारा बन जाएगा कॉज टी प्लस सी। अब टी की वैल्यू यहाँ लगा देंगे, टी इक्वल टू कितना है हमारा, कॉज एक्स है, तो इसकी जगह हम रख देंगे कॉज और cos x plus constant of c, यही हमारा आंसर हो जाएगा। आइए प्यारे बच्चों अब देखते हैं question number five. Question number five है हमारा sine A x plus B cos A x plus B d x, ठीक है। मानकर करेंगे, मानेंगे हम साइन बराबर मान लेते हैं, साइन बराबर मानेंगे तो हमें कॉज बराबर मिल जाएगा, ठीक है। लिखते हैं माना sine A x plus B, sine A x plus B equal to हमने क्या मान लिया, टी मान लिया, ठीक है। ये है sine A x plus B, ये बराबर हमने क्या मान लिया, टी मान लिया, ठीक है। थोड़ी देर के लिए इसको सपोज मानते हैं कि ये क्या है, एक्स है, क्या है, पूरा एक्स है, ठीक है। एक्स के सापेक्ष समाकलन करेंगे, वो सॉरी एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, साइन का क्या होता है, कॉज एक्स, इसको हमने क्या माना, एक्स माना तो पूरा एक्स आएगा, यानी एक्स की का पूरा यही आएगा ए एक्स प्लस बी, ठीक है। लेकिन ये एक्स नहीं है, ए एक्स प्लस बी है, इसका दोबारा से अवकलन करेंगे तो क्या होगा, एक्स का क्या हो जाएगा, एक्स के सापेक्ष वन हो जाएगा, वन हो जाएगा तो क्या बचेगा, केवल ए बचेगा, तो क्या हो जाएगा ए, और बी जो होगा, बी के साथ में एक्स का कोई फंक्शन नहीं है तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा ए इंटू वन, एक्स का क्या हो गया, वन हो गया, और इसका क्या हो गया, जीरो हो गया, इसका दोबारा से कर दिया, ठीक है। और डी एक्स होगा इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुल मिला के हमारा क्या हो गया, cos A x plus B, और यहाँ क्या बचेगा, केवल ए बचेगा, ये तो जीरो हो जाएगा, ए, ए को बाहर लिख लो, ठीक है, ए और डी एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं क्या लिखा हुआ है, cos A x plus B d x, क्या है, cos A x plus B d x, ठीक है। इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये हमारा कहाँ जाएगा, उधर जाएगा, तो ये बटे में पहुंच जाएगा, cos A x plus B d x equal to, ये गुणा में उधर जाएगा तो ये भाग में पहुंच जाएगा, ये हो जाएगा हमारा डी टी अपॉन ए, ऐसा हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, जो लिखा हुआ है cos A x plus B, cos A x plus B d x, यहाँ पर भी लिखा हुआ है प्रश्न में cos A x plus B d x, इसकी जगह हम क्या रख देंगे, डी टी अपॉन ए रख देंगे, ठीक है। आइए देखते हैं integration क्या माना हमने, sine A x plus B, इसके बराबर क्या माना, टी, किसके बराबर, इसके बराबर, तो इसकी जगह हम क्या रखेंगे, टी रख दिया हमने, ठीक है। और ये हमारा cos A x plus B d x, cos A x plus B d x पूरा है, तो इसकी जगह हम क्या रखेंगे, डी टी अपॉन ए रख देंगे, ठीक है। तो रख दो यहाँ पर डी टी अपॉन ए, ऐसा हो जाएगा। यहाँ से वन अपॉन ए बाहर आ जाएगा, क्या रह गया, टी और डी टी रह गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसमें एक्स की पावर एन का फार्मूला लगा देंगे, क्या हो जाएगा वन अपॉन ए, ये हो जाएगा t square by two plus constant of c, ठीक है भाई। पावर में क्या होता है, पावर में एक जोड़ देते हैं और नीचे भी एक जोड़ देते हैं, n plus one upon n plus one होता है, हम जानते हैं। अब क्या करेंगे, यहाँ पर टी की वैल्यू रख दो, चाहो तो पहले सही से लिख लो ऐसे, t square upon two a हो गया, two a plus constant of c. अब यहाँ पर क्या करते हैं, टी की वैल्यू रख देते हैं, टी इक्वल टू हमने कितना माना है, sine a x plus b, ठीक है। तो रख दो यहाँ पर sine a x plus b का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, और नीचे हमारा कितना वन अपॉन टू ए, ये बाहर रहेगा, प्लस कांस्टेंट ऑफ सी हो जाएगा, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है प्यारे बच्चों। आज हमने प्रश्नावली 7.2 में प्रश्न नंबर 1 से लेकर प्रश्न नंबर 5 तक हम सवाल सॉल्व कर चुके हैं। अगले सवाल करेंगे हम अगली वीडियो में, क्वेश्चन नंबर 6 से लेकर जितने भी प्रश्न होंगे वो हम अगली वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए आप इस वीडियो के जितने भी क्वेश्चन हैं इनको नोट कीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है प्यारे बच्चों। नमस्कार।